हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु। स्वाद चैनल में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। कई बार क्या होता है कि हमारा रोटी सब्जी खाने का मन नहीं होता है, लेकिन घर में कुछ खास चीज़ें नहीं होती हैं, तो बिना घर में कोई खास चीज़ें या बाहर से कुछ भी बिना मंगवाए हुए बहुत ही आसानी से आप ये एक टेस्टी वाली SANDWICH बना सकते हैं। तो चलिए आइए वीडियो में देखते हैं, जो खाने में बहुत मज़ेदार लगती है। सबसे पहले हम बनाएँगे एक चटपटा वाला सॉस। मैंने यहाँ पर दो टेबल स्पून लिया है रेड चिली सॉस। आप चाहें तो ग्रीन वाला भी ले सकते हैं, अगर आपके पास रेड वाला नहीं है तो आप ग्रीन वाला ले सकते हैं। और तीन टेबल स्पून भर के डाल दीजिए इसमें टोमेटो केचप यानी टोमेटो सॉस, और एक टेबल स्पून भर के डाल दीजिए इसमें करीब आप ऑरिगेनो। ये जो हमें पिज्ज़ा के साथ पैकेट मिलते हैं ना, ये मार्केट में भी मिल जाते हैं ऐसे लूज में, तो आप उसको ले सकते हैं, या आपके पास ऑरिगेनो है अगर पास में तो आप वो डाल सकते हैं। तो उसको डाल दीजिए इसमें और अच्छी तरह से कर दीजिए इसको मिक्स। तो ये हमारा टेस्टी वाला सॉस बनके हो गया रेडी, जिसका बहुत ही बढ़िया एक कमाल का फ्लेवर आने वाला है हमारी SANDWICH में। हमने इस SANDWICH में कुछ भी खास नहीं करना है, ना कोई तड़का लगाना है, ना कुछ करना है, लेकिन आप देखिएगा उसके बिना भी ये बहुत ही टेस्टी वाली अमेजिंग सी SANDWICH बनके हो जाएगी रेडी। बस आपने क्या करना है, बॉयल आलू ले लीजिए और उसको छील कर इस तरह से अच्छी तरह से हाथों से कर लीजिए मैश। फिर इसको डाल लीजिए आप एक बॉयल में। ये करीब पाँच छः आलू थे जिनको मैंने छील लिया है और हाथ से कर दिया है मैश। अब इसमें क्या करना है कि कुछ सब्जियाँ मिलानी है। जो भी सब्जी फ्रेंड्स आपके पास हो, मेरे पास जैसे इस समय सिर्फ शिमला मिर्च थी तो मैंने बारीक कट करके शिमला मिर्च डाल दी है। प्याज था, प्याज सबके घर में होता है तो मैंने मोटा मोटा सा प्याज कट करके डाल दिया है। बहुत बारीक करने की जरूरत नहीं है। आपके पास और भी जो भी सब्जियां हो, जैसे अगर आपके पास कॉर्न है तो आप बॉयल कॉर्न भी डाल सकते हैं, गाजर भी डाल सकते हैं, जो सब्जी आप डालना चाहें आप इसमें डाल सकते हैं, यानी जो भी आपके पास घर पे उस समय हो। ढेर सारी डाल दीजिए इसमें हरी धनिया, थोड़ी सी डाल दीजिए बारीक कटी हुई हरी मिर्च, थोड़ा सा चिली फ्लेक्स डाल दीजिए, स्वाद अनुसार डाल दीजिए नमक, और इसमें कुछ भी खास मसाले डालने की ज़रूरत नहीं है। ये जो इसके सिंपल सी फिलिंग है ना, ये जब आप चटपटे वाले सॉस के साथ लगाएँगे ना SANDWICH में, तो आप देखिएगा क्या कमाल होने वाला है। बस इसको अच्छी तरह से कर लीजिए मिक्स। फिलिंग को आप अपने अकॉर्डिंग भी तैयार कर सकते हैं, अगर आप और मसाले डालना चाहते हैं तो और भी डाल सकते हैं। इसमें कोई तड़का वगैरह लगाने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है। और हाँ फ्रेंड्स, जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक के बटन को ज़रूर हिट कीजिए और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। जो लोग फेसबुक पर मेरे पेज को देख रहे हैं वो मेरे पेज को फॉलो करना बिल्कुल भी ना भूलें। यहाँ पर मैंने ली है व्हाइट वाली ब्रेड, आप चाहें तो ब्राउन ब्रेड का भी यूज कर सकते हैं। अब आपने क्या करना है, एक ब्रेड का पीस लीजिए, उसके ऊपर अपने चटपटा वाला जो सॉस बनाया था ना हमने, इसको अच्छी तरह से आप फैला दीजिए सब तरफ। ये सॉस हर जगह पर लगनी चाहिए क्योंकि इसका बहुत ही बढ़िया सा फ्लेवर आने वाला है आपकी SANDWICH में। तो सारी सॉस को हम अच्छी तरह से लगा लेंगे। ये फ्रेंड्स देखिए, आपने जो भी मैंने सामान यूज किया है ना, वो सारा सामान आपको घर पर ही मिल जाएगा। और बस दोनों साइड पे हमने इसको लगा लिया। आपको दिख रहा होगा दोनों ब्रेड के ऊपर मैंने सॉस को अच्छी तरह लगा लिया है। अब जो हमने आलू बनाया था ना, बस उसकी फिलिंग को आप इसके ऊपर रख दीजिए। सब तरफ आलू की फिलिंग को आप अच्छी तरह से फैला दीजिए ताकि आपकी ब्रेड के ऊपर बिल्कुल इवनली आलू की फिलिंग फैल जाए। ये खाने में बहुत अच्छी लगती है SANDWICH, बहुत ही मजेदार और झटपट बन जाती है क्योंकि ना इसमें कोई तड़का लगाना है, बस बॉयल आलू होने चाहिए घर पे आपके पास में और आप इसको बना सकते हैं।
सब्जियाँ वगैरह आप और डालना चाहते हैं तो और भी डाल सकते हैं। इसको और भी मज़ेदार बनाने के लिए अब इसमें डालेंगे हम चीज़, जो बच्चों का भी फेवरेट होता है और बड़ों का भी। बस इसमें एक चीज़ स्लाइस लगा दीजिए, आपके पास जो भी चीज़ हो, डाइस वाला हो, स्लाइस वाला हो, कोई भी हो आप लगा दीजिए बस। और इसको दूसरी SANDWICH ब्रेड से ढक दीजिए। अब आपने ऐसा SANDWICH मेकर ले लेना है। अगर आपके पास ये वाला है तो आप ये वाला ले सकते हैं, अगर इलेक्ट्रिक ग्रिल वाला है तो वो ले सकते हैं, अगर आपके पास वो भी नहीं है तो आप इसे तवे पर भी बना सकते हैं, कोई टेंशन नहीं है। बस इस क्या करिए, आप SANDWICH मेकर में हल्का सा लगा दीजिए देसी घी या बटर का यूज़ भी कर सकते हैं और फिर उसमें रख दीजिए अपनी ये SANDWICH और इसको धीमी आंच पर आप अच्छी तरह से दोनों साइड से बढ़िया सा क्रिस्पी सा कर लीजिए फ्राई। सच मानिए फ्रेंड्स, ये खाने में बहुत अच्छी लगती है और बहुत जल्दी बन जाती है। इसे चाहे तो बच्चे भी बना सकते हैं। तो लीजिए दोनों साइड से मैं इसको करारा सा सेक लूंगी। वाओ, दिख रहा होगा ना आपको कितना बढ़िया क्रिस्पी सा इसका कलर आया है और खाने में तो ये बहुत टेस्टी है। बस अब अभी देखिए दोनों साइड से बढ़िया तरीके से सेक चुकी है। अब आप, मैं आपको इससे बीच से कट करके भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए बढ़िया सी SANDWICH हमारी बनके हो गई है रेडी। है ना बिल्कुल कमाल की SANDWICH, बिना किसी खास मेहनत के और घर में रखे हुए बेसिक सामान के साथ ही हमारी SANDWICH बनके हो गई है रेडी। आप इसे ब्रेकफास्ट में बना सकते हैं, बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हैं और या आपको शाम को छोटी मोटी भूख लगती है तो उसमें भी आप इसको खा सकते हैं। आइए अब हम बनाएंगे ब्रेड से एक दूसरी टोस्ट, टेस्टी वाले चीज़ी टोस्ट, जो बच्चों को और बड़ों को दोनों को बहुत पसंद होते हैं। तो एक ही ब्रेड से आप दो चीज़ें बना सकते हैं। अब आपने क्या करना है, एक बाउल लीजिए, उसमें डाल दीजिए थोड़ा सा चीज़, करीब दो टेबल स्पून, तीन टेबल स्पून चीज़ डाल दीजिए। ये मैंने डाइस वाला चीज़ लिया है, आपके पास जो भी चीज़ है आप उसको डाल दीजिए इसमें तोड़कर। फिर आपने क्या करना है, मैंने एक हरी मिर्च ली थी, वो बारीक बारीक कट करके डाल दी है, थोड़े से चिली फ्लेक्स डाल दिए और डाल दिया है इसमें ऑरिगेनो का एक पैकेट। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें हरी मिर्च को ना डालें, अब हरी मिर्च को आप हटा भी सकते हैं। तो करीब दो पैकेट मैंने इसमें ऑरिगेनो के डाल दिए हैं। हल्का सा नमक डालिएगा क्योंकि चीज़ में भी नमक होता है। और फिर इसके ऊपर डाल दीजिए आप बिल्कुल गरम-गरम दूध, ताकि आपका जो चीज़ है ना वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाए सारे मसालों के साथ में। बढ़िया तरीके से आप इसे मिक्स कर लीजिए। ये चीज़ी स्पाइसी टोस्ट खाने में फ्रेंड्स बहुत अच्छे लगते हैं और बहुत जल्दी बन जाते हैं। तो जब भी कुछ स्पाइसी चीज़ी से खाने का मन हो ना तो आप इसे ट्राई कीजिए। हाँ, अगर आपको बच्चों के लिए बना रहे हैं या आप हरी मिर्च नहीं खाते हैं तो आप हरी मिर्च को हटा भी सकते हैं। अब आपने ब्रेड ले लेनी है, मैंने वाइट ब्रेड ली है, उस पर अच्छी तरह से आप ये अपना जो चीज़ का हमने स्प्रेड बनाया है ना, इसको आप फैला लीजिए बढ़िया तरीके से, यानी हर तरफ ये अच्छी तरह से लग जाना चाहिए। ये खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। एक बार मेरे कहने पर आप इसे ट्राई करके देखिएगा, तब आपको पता लगेगा कि कितने अमेजिंग लगते हैं। तो है ना, एक ही ब्रेड से दो कमाल की चीज़ें बन सकती हैं। तो बस दोनों साइड से इसको लगा दीजिए और फिर आपने क्या करना है कि आपने गैस पर एक पैन रख दीजिए और पैन को बिल्कुल धीमी आंच कर दीजिए। उस पर हल्का सा बटर लगा लीजिए या फिर हल्का सा देसी घी लगा लीजिए। बस उसमें रख दीजिए अपने ये दोनों ब्रेड के पीस और उसको ढककर सिर्फ दो मिनट तक धीमी आंच पर आप पका लीजिए बस, यानी जब तक आपका चीज़ मेल्ट हो जाए। तो दो मिनट में चीज़ बहुत अच्छी तरह से मेल्ट हो जाता है। तो ये देखिए मैंने इसे खोला है, बहुत ही टेस्टी वाले, मुंह में पानी लाने वाले चीज़ी स्पाइसी टोस्ट हमारे बनके हो गए हैं रेडी, जो बच्चों को भी बहुत पसंद आने वाले हैं और हमें भी। गर्मा गर्म कॉफ़ी के साथ आप इसे सर्व कीजिए, बहुत मज़ेदार लगते हैं। तो दोनों वीडियोस आपको कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। जल्दी मिलूंगी मैं आपसे ऐसी नई नई वीडियोस के साथ में। Bye bye, take care.